हेलो स्टूडेंट्स, चलिए Improvement exam का हम Sanskrit ka paper दिखा देते हैं। देखिए किस प्रकार का प्रश्न आया था। सभी प्रश्नों को पढ़ेंगे और अच्छी तरीके से आपको बता देंगे कि किस प्रकार का प्रश्न आता है। यदि पीडीएफ भी इसकी चाहिए ना है तो हमें कमेंट में बताइए, जिससे हम इसका पीडीएफ लिंक आपको कमेंट में डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। सभी जगह से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक, तो आप ज़रूर बताइएगा। यदि आप आगे आने वाले भी विषयों के पेपर चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आगे आने वाले पेपर भी आपको प्रदान करा दूंगा। ठीक, और पिछले वर्ष के पेपर भी यदि आपको चाहिए तो सब कुछ आप बताना, फिर मैं आपको ये सब शेयर कर दूंगा। ठीक, तो चलिए आज का हम 2021 का Improvement exam uP board में Sanskrit ka paper आपको दिखाते हैं, जो कि आज हुआ है। ठीक, तो यहाँ पर 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पढ़ने के लिए जो है निर्धारित रहता है। और देखिए पहला तथा तीसरा में से किसी एक प्रश्न को हमें हल करना है, ये सभी हमें निर्देश दिए जा रहे हैं। दूसरा, चौथा एवं छठवें में से किसी एक प्रश्न को हल करना है। और देखिए दूसरा प्रश्न 7 अंक का है, चौथा भी 7 अंक का और छठवां भी 7 अंक का है। टर्नओवर करते हैं और आगे हम आपको सभी पेपर के निर्देश पढ़ाते हैं, फिर पेपर के प्रश्नों की ओर ले चलते हैं। देखिए दिया गया है यहाँ पर कि 5 का हमें पूरा उत्तर देना है, 8 अंक का है, और प्रश्न 7 का पूरा उत्तर देना है, 6 अंक का है। ठीक, 8, 10 एवं 11 में से किसी एक प्रश्न का हमें उत्तर देना है, नौवें का हमें पूरा उत्तर देना है, 5 अंक का है। और देखिए 12 एवं 13 में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है, जो कि 4 अंक का है। और देखिए 14 एवं 15 में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है, जो कि 4 अंक का है। ठीक, और यहाँ पर देखें तो 16 एवं 17 में से भी एक का प्रश्न का उत्तर देना है, जो कि 14 अंक का है। और 18, प्रश्न 18 में से किन्हीं दो पदों का हमें वाक्य प्रयोग करना है, जो कि 4 अंक का है। ठीक, तो चलिए देख लीजिए कि गद्यांश में कौन वाला दिया गया था। दो गद्यांश इसमें दिए गए हैं। पहला जो था ये देखिए कालिदास के काव्यों में अंगिरसामवरा, ये वाला पूरा जो है ये कवि कुलगुरु कालिदास चैप्टर का है। और देखिए ध्यान से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, मैं इसको पढ़ूंगा नहीं पूरा, आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि पढ़ेंगे तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ठीक, और देखें यहाँ पर दूसरा गद्यांश है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए धीवरी वचनम श्रुत्वा शंकर मंडनम मिश्रस भवन गतः तयो मध्ये तत्र शास्त्रार्थो अभवत्। ठीक, तो ये आदि शंकराचार्य चैप्टर का है। तो गद्यांश आप देख चुके हैं। अब आइए, ये हमारा पहला प्रश्न था। ठीक, अब दूसरा प्रश्न आपको दिखा देते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न जो है इसमें हमें एक पाठ का सारांश लिखना है, 3 में से किसी एक का हमें लिख देना है। ठीक, और दूसरे, चौथे एवं छठवें में से किसी एक प्रश्न को हल करना है, तो आप दूसरा भी कर सकते हैं, चौथा भी और छठवां भी। ठीक, और पहले एवं तीसरे में से एक को करना था तो आप या तो पहला कर लीजिए या फिर आप इसको कर लीजिए। इसमें देखें तो इस श्लोक का हमें ससंदर्भ यानी संदर्भ सहित हिंदी में हमको व्याख्या करना है। दो श्लोक दिए गए हैं, तो ये वाला सूक्ति सुधा चैप्टर का है और ये वाला जो है विद्यार्थी चर्या चैप्टर का है। ठीक, तो दो श्लोक भी दिए गए हैं।
अब आगे देखिए प्रश्न चार में यहाँ पर सूक्तियाँ दी गई हैं। इन तीनों में से किसी एक सूक्ति का हमें संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या करना है। तो देखिए ये पहली और दूसरी और तीसरी, ठीक। और प्रश्न पाँच को देखिए, इसमें हमें किसी एक श्लोक का Sanskrit में अर्थ लिखना है। देखिए ये पहला श्लोक है और ये दूसरा श्लोक है, ठीक। तो इन दोनों में से किसी एक का हमें Sanskrit में अर्थ लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और देखिए छठवां, ये किसी एक पात्र का हमें चरित्र चित्रण करना है। देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, यौतुक पाप संचय के आधार पर विनय का कर सकते हैं, और महात्मा संस्मरणानी पाठ के आधार पर गांधी जी का, और यौतिक पाप संचय के आधार पर सुमेधा का, ठीक। और आइए देखते हैं अगले पेज को। यहाँ पर देखिए आप तो ये जो है प्रश्न Sanskrit में दिए गए हैं नाटक कौमुदी से, और इनमें से हमें दो प्रश्नों का उत्तर देना है। महात्मा गांधी वाला, नागानंदस्य उमरामानाथ के हैं। इनमें से दो बहुत ही इजी क्वेश्चन हैं, इन दोनों को आप दे दीजिए आसान तरीके से, ठीक। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सही विकल्प चुन करके हमें इसका आंसर लिखना है। देखिए एंग प्रत्याहार में वर्ण जो आते हैं, इसका सही ऑप्शन वन है। तो अभी मैं इसका सॉल्व नहीं करा रहा हूँ, प्रश्न दिखा रहा हूँ, ठीक। देखिए आठवें का ख नंबर क्वेश्चन, और यहाँ पर देखो ख नंबर क्वेश्चन, एक वर्ण का हमें उच्चारण स्थान लिखना है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, किसी का भी आप लिख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए संधि विच्छेद जो है वो किसी एक शब्द का करना है यहाँ पर, तो आप देखें तो चार शब्द दिए गए हैं, किसी एक का कर सकते हैं, ठीक। और नौवे के खा को देखिए, नौवे का खा यहाँ पर है, बहिरागता में संधि कौन सी है, ठीक। तो बहिरागता में जो संधि है वो यहाँ पर ये वाली तीसरा ऑप्शन इसका सही है। तो अभी मैं हल नहीं करा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक। और देखिए दसवां प्रश्न देखिए, दसवें प्रश्न में हमें एक शब्द का शब्द रूप लिखना है। देखिए राजन का, नदी का और वारी का, तीन चीज़ों में से आप किसी का भी लिख सकते हैं, ठीक। आइए देखते हैं ग्यारहवें प्रश्न। तो ग्यारहवां प्रश्न में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक धातु का रूप हमें निर्देश के अनुसार लिखना था। जैसे आप दा धातु का देख सकते हैं, भू धातु का देख सकते हैं और स्था धातु का, ठीक। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनका। और देखिए पाश्चात्य रूप है, ये बहुविकल्पीय है, इसमें से इन तीन में से कोई ऑप्शन सही है जिसका आपको आंसर देना था, ठीक। अब देखते हैं अगले पेज को, और यहाँ पर देखिए आ गया है बारहवां प्रश्न, जिसमें समास विग्रह करने के लिए कहा जा रहा है, और ऑप्शन में तीन हैं, आप किसी का भी कर सकते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और देखिए लंबोदर में समास है, तो लंबोदर में जो समास होता है वो बहुव्रीहि ही होता है। आपको यहाँ पर बहुव्रीहि आंसर देना है, जो जो बहुव्रीहि दिए हैं उनका सही है, ठीक। तो ये सही है। अब देखते हैं यहाँ पर हम तेरहवें प्रश्न का, आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए क्वेश्चन बाय क्वेश्चन, जिससे आपको अभ्यास करने में, प्रैक्टिस करने में आसानी होगी, ठीक। तो यहाँ पर देखें तो हमें जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची गई है उनका हमें क्या करना है, विभक्ति का नाम लिखना है, ठीक। तो आप देखें तो चार शब्द हैं यहाँ पर, सॉरी चार क्वेश्चन हैं, चारों में से हमें चार शब्द के नीचे यहाँ पर लाइनिंग की गई है और इनका हमें क्या लिखना है, विभक्ति का नाम लिखना है, ठीक। और चौदहवां प्रश्न देखिए, यहाँ पर हमें धातु एवं प्रत्यय बताना है किसी एक पद में। तो यहाँ पर आप देखें तो पांच पद हैं, आप किसी में भी आप धातु एवं प्रत्यय का नाम लिख सकते हैं।
तो सभी क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट लेते जाइए और यदि आप हल करना कहेंगे तो फिर मैं इसका सॉल्व करके आपको वीडियो बना दूंगा। और देखिए यहाँ पर वाच्य परिवर्तन आपको देखिए तो तीन में से किसी का भी आप वाच्य परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक। और देखिए सोलहवें प्रश्न में हमें Sanskrit में अनुवाद करना है, जिसमें से पांच क्वेश्चन दिए गए हैं। तो बहुत ही इजी इजी हैं, इनको आप कर सकते हैं। तो सोलहवां और सत्रहवां ऑप्शनल था, जिसमें से एक करना था। या तो आप किसी विषय पर निबंध लिख दीजिए और ये पूरे चौदह अंक का था, ठीक। या तो आप सत्रहवां करेंगे तो सोलह नहीं करेंगे, सोलह करेंगे तो सत्रह नहीं करेंगे। यदि आप प्रश्न को पेपर के नियमों के अनुसार करते हैं तो आपका ये पूरा पेपर जो है ये मात्र एक दशमलव पाँच आवर्स में ही कंप्लीट हो सकता है, ठीक। यदि आप पेपर को समय अनुसार नहीं करते हैं तो उसमें आपको समय लग सकता है, ठीक। और देखिए अठारहवें प्रश्न में हमें क्या करना है, Sanskrit में वाक्य प्रयोग करना है। तो यहाँ पर तीन शब्द दिए गए हैं और पीछे तरफ दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर पांच शब्द दिए गए हैं, ठीक। तो आठ शब्दों में से कोई ना कोई आप दो शब्दों का यूज करना है, ठीक। तो ये भी शायद दस नंबर का था। तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न था। तो जिन विद्यार्थियों ने ध्यान लगा के इस पेपर को किया है, बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें उन्होंने अच्छे अंक प्राप्त किए होंगे। तो इसका जब रिजल्ट आएगा तो देखा जाएगा। तो सभी लोग आप मेहनत करते रहिए और इस प्रकार के प्रश्न पत्र यदि आप और चाहते हैं तो कमेंट में अवश्य बताएं, जिससे मैं आपको नए नए प्रवेश पत्र सॉरी नए नए पेपर आपको प्रदान करता रहूं, ठीक। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक एवं शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।